Type 2 diabetes क्या होती है? टाइप 2 मधुमेह एक पुरानी स्थिति है जो तब होती है जब आपके ब्लड ग्लूकोज का स्तर लगातार हाई होता है। स्वस्थ ब्लड ग्लूकोज का लेवल 70 से 99 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर होता है। यदि आपको टाइप 2 diabetes का निदान नहीं हुआ है तो आपका स्तर आमतौर पर 136 मिलीग्राम डीएल या इससे अधिक रहता है। टाइप 2 diabetes इसलिए होता है क्योंकि आपका पैनक्रियास पर्याप्त इंसुलिन नहीं बनाता है, आपका शरीर इंसुलिन का ठीक से उपयोग नहीं करता है, या दोनों। यह टाइप 1 मधुमेह से भिन्न है, जो तब होता है जब आपके अग्न्याशय पर एक ऑटोइम्यून हमले के परिणाम स्वरूप इंसुलिन उत्पादन की कमी हो जाती है। टाइप 2 diabetes के लक्षण। यह 45 वर्ष से अधिक उम्र के वयस्कों को प्रभावित करता है, लेकिन बच्चों सहित 45 वर्ष से कम उम्र के लोगों को भी यह हो सकता है। टाइप 2 मधुमेह के लक्षण समय के साथ धीरे धीरे विकसित होते हैं। इसके लक्षण हैं बढ़ी हुई प्यास और पॉलीडिप्सिया, अधिक बार पेशाब आना, सामान्य से अधिक भूख लगना, थकान कटने या घाव का धीरे धीरे ठीक होना, आपके हाथों या पैरों में झुनझुनी या सुन्नता, धुंधली दृष्टि, शुष्क त्वचा, वजन घटना, गर्भावस्था में बार बार योनि में यीस्ट संक्रमण और यूटीआई का अनुभव हो सकता है। टाइप 2 मधुमेह का मुख्य कारण इंसुलिन प्रतिरोध है। इंसुलिन प्रतिरोध तब होता है जब आपकी मांसपेशियों, वसा और लिवर की कोशिकाएं इंसुलिन के प्रति वैसी प्रतिक्रिया नहीं करती जैसी उन्हें करनी चाहिए। इंसुलिन एक हार्मोन है जिसे आपका पैनक्रियास बनाता है, जो जीवन और ब्लड ग्लूकोज लेवल नियंत्रित करने के लिए आवश्यक है। यदि आपका शरीर इंसुलिन के प्रति ठीक से प्रतिक्रिया नहीं कर रहा है तो आपके पैनक्रियास को आपके बढ़ते ब्लड ग्लूकोज लेवल पर काबू पाने के लिए अधिक इंसुलिन बनाना होगा। यदि आपकी कोशिकाएं इंसुलिन के प्रति अत्यधिक प्रतिरोधी हो जाती हैं और आपका अग्न्याशय इस पर काबू पाने के लिए पर्याप्त इंसुलिन नहीं बना पाता है, तो यह टाइप 2 मधुमेह का कारण बनता है। कई कारक इंसुलिन प्रतिरोध में योगदान कर सकते हैं, जिनमें शामिल हैं जेनेटिक्स, शरीर की अतिरिक्त चर्बी, विशेषकर आपके पेट और आपके अंगों के आसपास, आंत की चर्बी, फिजिकल इनएक्टिविटी, अत्यधिक कार्बोहाइड्रेट वाले खाद्य पदार्थ और संतृप्त वसा का बार बार सेवन करना, कुछ दवाएं जैसे लंबे समय तक कॉर्टिकोस्टेरॉइड का उपयोग, हार्मोनल विकार जैसे हाइपोथायराइडिज्म और कुशिंग सिंड्रोम, दीर्घकालिक तनाव और गुणवत्तापूर्ण नींद की कमी। टाइप 2 मधुमेह के risk factor. आपको टाइप 2 मधुमेह विकसित होने की अधिक संभावना है यदि आप type 2 diabetes का पारिवारिक इतिहास हो, 45 से अधिक उम्र के हैं, अधिक वजन या मोटापा बीएमआई 25 से अधिक हो, सप्ताह में 3 बार से कम शारीरिक रूप से सक्रिय होते हैं, काले, हिस्पैनिक, मूल अमेरिकी, एशियाई अमेरिकी या प्रशांत द्वीपवासी हैं, गर्भवती होने पर गर्भकालीन डायबिटीज हो गया, उच्च रक्तचाप और उच्च कोलेस्ट्रॉल है, प्री डायबिटीज है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम है। टाइप दो मधुमेह का डायग्नोसिस कैसे किया जाता है? निम्नलिखित ब्लड टेस्ट टाइप दो मधुमेह का निदान करने में मदद करते हैं। फास्टिंग प्लाज्मा ग्लूकोज टेस्ट आमतौर पर आठ घंटे के उपवास, पानी के अलावा कुछ भी नहीं खाना या पीना के बाद सुबह में यह परीक्षण कराने की आवश्यकता होती है। 110 मिलीग्राम डीएल या इससे अधिक का परिणाम इसका मतलब है कि आपको मधुमेह है। रैंडम प्लाज्मा ग्लूकोज टेस्ट इसे भोजन करने के दो घंटे बाद किसी भी समय प्राप्त कर सकते हैं। 140 मिलीग्राम डीएल या इससे अधिक का परिणाम इसका मतलब है कि आपको मधुमेह है। H B A one C परीक्षण। यह परीक्षण पिछले तीन महीनों में आपके औसत ब्लड ग्लूकोज के स्तर को मापता है। 6.5 परसेंट या इससे अधिक परिणाम का मतलब है कि आपको डायबिटीज है। टाइप दो मधुमेह का इलाज क्या है? कई स्वास्थ्य स्थितियों के विपरीत आप मुख्य रूप से चिकित्सीय मार्गदर्शन और अपनी स्वास्थ्य देखभाल टीम के समर्थन से टाइप 2 डायबिटीज का प्रबंधन स्वयं ही करते हैं। आपकी टीम में परिवार के सदस्य और आपके जीवन के अन्य महत्वपूर्ण लोग भी शामिल होने चाहिए। टी टू डी को प्रबंधित करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है। आपको इसके लिए हर दिन कई निर्णय लेने होंगे, लेकिन आप अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए जो कुछ भी करते हैं वह सार्थक है। टाइप टू मधुमेह प्रबंधन की मुख्य विशेषताओं में शामिल हैं जीवन शैली में बदलाव जैसे अधिक व्यायाम और खानपान में समायोजन, ब्लड ग्लूकोज की निगरानी, दवाई। टाइप टू मधुमेह के लिए व्यायाम, नियमित गतिविधि सभी के लिए महत्वपूर्ण है। यदि आपको मधुमेह है तो यह और भी महत्वपूर्ण है। व्यायाम आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है क्योंकि यह अल्पावधि और दीर्घावधि में दवा के बिना आपके रक्त शर्करा के स्तर को कम करता है, कैलोरी बर्न करता है और वजन घटाने में मदद कर सकता है। रक्त प्रवाह और रक्तचाप में सुधार होता है, आपकी ऊर्जा के स्तर को बढ़ाता है और आपके मूड को बेहतर बनाता है, तनाव कम करने में मदद करता है। टाइप टू मधुमेह आहार। आहार विशेषज्ञ से आपके लिए सही भोजन योजना बनाने के लिए कहें। आप क्या खाते हैं, कितना खाते हैं और कब खाते हैं, ये सभी आपके रक्त शर्करा के स्तर को सीमा में रखने के लिए महत्वपूर्ण हैं। लीन प्रोटीन जैसे चिकन, अंडे, मछली और टर्की, गैर स्टार्च वाली सब्जियां जैसे ब्रोकोली, हरी फलियां, सलाद, साग और खीरे, स्वस्थ वसा जैसे एवोकाडो, नट्स, प्राकृतिक मूंगफली का मक्खन और जैतून का तेल, जटिल कार्बोहाइड्रेट जैसे बीन्स, जामुन, शकरकंद और साबुत गेहूं की ब्रेड। ब्लड ग्लूकोज लेवल की निगरानी यह पता लगाने के लिए कि आपकी वर्तमान उपचार योजना कितनी अच्छी तरह काम कर रही है, आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल की निगरानी करना आवश्यक है।
यह आपको दैनिक और कभी-कभी प्रति घंटे के आधार पर मधुमेह का प्रबंधन कैसे करें, इसकी जानकारी देता है। रक्त शर्करा की निगरानी के परिणाम आपको भोजन, शारीरिक गतिविधि और इंसुलिन की खुराक के बारे में निर्णय लेने में मदद कर सकते हैं। टाइप टू मधुमेह की दवाएं। आपका स्वास्थ्य सेवा प्रदाता टाइप टू मधुमेह को प्रबंधित करने के लिए जीवन शैली में बदलाव के अलावा दवा लेने की सलाह दे सकता है। इसमें शामिल है मौखिक मधुमेह की दवाएं। ये ऐसी दवाएं हैं जिन्हें आप ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल करने में मदद के लिए मुंह से लेते हैं, जिनके पास टी टू डी है, लेकिन फिर भी कुछ इंसुलिन का उत्पादन होता है। इंसुलिन, सिंथेटिक इंसुलिन सीधे ब्लड ग्लूकोज स्तर को कम करता है। इंसुलिन कई प्रकार के होते हैं, इसे सीरिंज या पेन से इंजेक्ट कर सकते हैं। अन्य दवाएं, आप उच्च रक्तचाप और उच्च कोलेस्ट्रॉल जैसी डिजीज को कंट्रोल करने के लिए अन्य दवाएं ले सकते हैं। टाइप टू मधुमेह की complications. चूंकि आपका रक्त आपके शरीर के लगभग हर हिस्से को छूता है, इसलिए टाइप दो मधुमेह को नियंत्रित न करना, जिसके परिणाम स्वरूप लंबे समय तक लगातार उच्च रक्त शर्करा होता है, आपके शरीर के कई क्षेत्रों को नुकसान पहुंचा सकता है। टाइप टू मधुमेह की संभावित जटिलताओं में शामिल हैं हृदय संबंधी रोग, जिनमें शामिल हैं कोरोनरी धमनी रोग सीएडी, परिधीय धमनी रोग पीएडी, रक्त धमनी का रोग, दिल का दौरा, आघात, आंख की स्थितियां, जिनमें शामिल हैं मधुमेह संबंधी रेटिनोपैथी, मोतियाबिंद, आंख का रोग, अंधापन। अतिरिक्त जटिलताओं में शामिल हैं मधुमेह से संबंधित नेफ्रोपैथी, गुर्दे की बीमारी, मधुमेह से संबंधित न्यूरोपैथी, त्वचा की स्थितियां जैसे शुष्क त्वचा और बैक्टीरिया और फंगल संक्रमण, पैरों की समस्याएं जिनमें अल्सर और संक्रमण शामिल हैं जो गैंग्रीन और संभावित विच्छेदन का कारण बन सकते हैं, मसूड़ों की बीमारी और अन्य मौखिक स्वास्थ्य समस्याएं, बहरापन, यौन रोग, टी टू डी की अल्पकालिक जटिलताएं, हाइपरऑस्मोलर हाइपरग्लाइसेमिक अवस्था एच एच एस टाइप टू मधुमेह की एक जीवनघातक जटिलता है। एच एच एस तब होता है जब आपके रक्त शर्करा का स्तर लंबे समय तक बहुत अधिक रहता है, जिससे गंभीर निर्जलीकरण और भ्रम होता है। एच एच एस के लक्षण आमतौर पर धीरे-धीरे सामने आते हैं और विकसित होने में कई दिन या सप्ताह लग सकते हैं। लक्षणों में शामिल हैं बहुत उच्च रक्त शर्करा स्तर, मानसिक परिवर्तन जैसे भ्रम, प्रलाप या मतिभ्रम का अनुभव, होश खो देना, शुष्क मुंह और अत्यधिक प्यास, जल्दी पेशाब आना, धुंधली दृष्टि या दृष्टि की हानि, कमजोरी या पक्षाघात। एच एच एस जीवन के लिए खतरा।